अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फैमिली। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ बानी अली और आप देख रहे हैं बानी अली व्लॉग्स। आज मैं फिर आपके सामने एक नई और मज़ेदार रेसिपी लेके आई हूँ। बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बहुत ही हेल्दी और यम्मी होता है। रेसिपी आपको पसंद आए तो please like, subscribe my channel and support me. तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये मैंने कैप्सिकम लिया है, ये हरा धनिया लिया है, ये कॉर्नफ्लेक्स है, ये गाजर है, इसे मैंने बहुत फाइन चॉप किया है, ये कॉर्न है, ये मटर है, फ्रोज़न मटर है, इन्हें मैंने वॉश कर लिया है। ये चावल का आटा है, ये पिज़्ज़ा सीजनिंग है, ये टोमेटोज़ हैं, ये 1 स्पून लेमन है और ये 1 बाउल मिल्क है। तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये मैंने 5 ब्रेड लिए हैं, इन्हें मैंने तोड़ लिया है हैंड से। ये बच्चों को बहुत पसंद आएगी, आप बच्चों के लंच बॉक्स में रखिए और ये बहुत हेल्दी होता है। जिनके बच्चे वेजिटेबल नहीं खाते हैं तो उन बच्चों के लिए तो ये बहुत बेस्ट है। तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत यम्मी रेसिपी है। इसमें मैंने पूरा स्पून मिल्क डाल दिया है बाउल में। ये मैं स्पून की मदद से ये सारी ब्रेड को मिल्क के अंदर डिप कर दूंगी कि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। चलिए देखिए, मैंने इसको अच्छे से सबको डिप कर दिया है। ये देखिए सारी ब्रेड मिल्क के अंदर एब्जॉर्ब हो गया है, मिल्क पूरी तरह से मिल्क एब्जॉर्ब कर लिया है ब्रेड ने। ये ब्रेड थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी। अब हम इसे साइड में रख के रखते हैं। एक मज़ेदार सी इसके साथ में डिपिंग बनाते हैं। ये डिपिंग बहुत मज़ेदार होती है, इसके साथ तो बहुत मज़ा आता है। ये और भी आपके स्नैक्स के साथ ये बहुत मज़ेदार डिपिंग होती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये मैंने मेयोनीज़ लिया है, ये मैंने 2 चम्मच मेयोनीज़ लिया है। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा मेयोनीज़ ले सकते हैं। और ये जो मैं आपको रेसिपी बता रही हूँ ये आप रात में भी बना के रख सकते हैं। सुबह आप इन्हें shallow fry, deep fry, air fry कुछ भी करके आप बच्चों के लंच बॉक्स में पैक कर सकते हैं। ये मैंने 1 स्पून सॉस लिया है, ये टमाटो केचप है, 1 स्पून लेना है, आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। ये पिज़्ज़ा सीजनिंग है, मैं इसमें चिली फ्लेक्स नहीं डाल रही हूँ क्योंकि ये बच्चों के लिए बना रही हूँ, सभी बच्चे चिली नहीं खाते हैं तो मैं उस अकॉर्डिंग बना रही हूँ जो बच्चे। ये मैंने इसमें टोमेटोज़ ऐड कर दिए हैं, टोमेटोज़ आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं।
ये मेरे सारे टोमेटोज़ इसमें चले गए। ये कुकम्बर है, कुकम्बर को भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप कोई और वेजिटेबल पसंद हो आप कोई और भी वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छी डिपिंग में यही रखता है टोमेटो एंड कुकम्बर ही सबसे बेस्ट लगता है। ये बॉल मेरा थोड़ा सा छोटा था तो मैंने थोड़ा सा बड़ा बॉल ले लिया है। चलिए अब हम इस सबको मिक्स कर देते हैं। मुझे मेयोनी थोड़ी सी कम लग रही है तो मैं थोड़ी सी मेयोनी ऐड और करूँगी। ये मैंने मेयोनी इसमें ऐड कर दिया है। अब मैं इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर दूँगी कि ये हमारी अच्छी सी एक डिपिंग तैयार हो जाएगी। ये देखिए, ये देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और खाने में भी बहुत यमी लगती है। अब हम इसे साइड में करके अब हम अपना वो वाला प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। अब हम इसमें सारी वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। जितनी भी हमने वेजिटेबल डालनी है हम उस अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। आपको ज़्यादा करनी हो तो आप और भी ज़्यादा कर सकते हैं। हम सारी अपनी वेजिटेबल इसमें ऐड कर देंगे। ढेर सारा हरा धनिया डालिए, उसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ये चावल का आटा है और ये मैंने गेहूं का आटा लिया है। ये मेरा 4 स्पून है और ये मैंने लेमन इसमें ऐड कर दिया। आप गेहूं का आटा ज़रूर डालिएगा। गेहूं के आटे से ये रहता है कि थोड़ा सा अच्छा बाइंडिंग बन जाती है और सेकंड ये है कि नुकसान नहीं करता है, क्योंकि ब्रेड आप आटा ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं, मैदा ब्रेड के अलावा भी आप आटा ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसमें चावल का आटा डाला है तो मैं कॉर्नफ्लेक्स डालना मुझे कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि कॉर्नफ्लेक्स को कैसे इसमें यूज़ करना है। कॉर्नफ्लेक्स को आप इस तरह से काफ़ी अच्छे से क्रश कर लीजिए और बस इसमें आप जितना आपको कॉर्नफ्लेक्स आपको जितना क्रंची चाहिए उस अकॉर्डिंग आप कॉर्नफ्लेक्स इसमें ऐड कर दीजिए। आप एक ही चीज़ इसमें ऐड करिएगा क्रंच के लिए, चाहे आप चावल का आटा ऐड करिएगा चाहे कॉर्नफ्लेक्स ऐड करिएगा, दोनों में से दोनों चीज़ें नहीं ऐड करिएगा। मैं सिर्फ आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ इसलिए मैंने ऐड किया है। इस तरह से काफ़ी अच्छे से आप इसको क्रश करके फिर इसमें आप डाल दीजिएगा। Taste to salt.
अब हमें एक खूब अच्छा सा इसका सबको मिक्स करके फिर एक डो बना लेना है बहुत अच्छा सा। ये आप लोग अपने बच्चे को tiffin में दीजिएगा, ये बहुत हेल्दी होता है और बहुत यमी लगता है। बहुत ऊपर से बहुत क्रंची होता है और अंदर से काफ़ी सॉफ्ट होता है। और मेरे बच्चे वेजिटेबल्स नहीं खाते थे तो मैं ज़्यादातर उन लोगों को लंच बॉक्स में यही बना के देती हूँ। और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं रात में ही इसकी प्रिपरेशन करके मैं फ्रिज में इसे लगा देती हूँ, पूरा मतलब इसको परफेक्ट बना के, और मैं इसे फ्रिज में लगा देती हूँ। सुबह मैं इन्हें सिर्फ सेलो फ्राई करती हूँ बस, और बच्चों के लंच बॉक्स में डिपिंग के साथ मैं दे देती हूँ, वो काफ़ी इंजॉय करते हैं। ये देखिए हमारा डो एक तैयार हो गया है। अब ये देखिए ऐसे हाथ में ऑयल या घी बटर कुछ भी ग्रीस करिएगा और जिस प्लेट में आपको इसको ट्रांसफ़र करना हो उस प्लेट में भी थोड़ा सा ऑयल या घी बटर कुछ भी लगाइएगा, उस प्लेट में आप इसे ट्रांसफ़र कर दीजिएगा। ये देखिए मैंने प्लेट में घी लगाया, उसमें मैंने सारा इसे ट्रांसफ़र कर दिया है। ये देखिए सारा मैं इसको, ये हमारा सारा इसमें डो चला गया है। अब मैं इसको एक अच्छा सा शेप दूंगी। ये देखिए मैं इसको इस तरह से एक गोल शेप में, जैसे पिज़्ज़ा होता है पिज़्ज़ा का, उस शेप का मैं इसे बना दूंगी अच्छे से। और आप अपने हैंड में थोड़ा सा ऑयल लगा के भी इसे अच्छा सा एक शेप दे सकते हैं। देखिए मैं थोड़ा इसमें ऑयल लगा रही हूँ, डाल रही हूँ और बस इसका एक अच्छा सा इसको शेप दे दूँगी। ये देखिए मैंने इसके ऊपर थोड़ा ऑयल डाला है और एक इसको अच्छा सा शेप दे ना, मैंने वैसे तो शेप दे दिया है लेकिन बस ये है थोड़ा सा इसको सेट करना है सही से।
ये देखिए हमारा बिल्कुल पिज़्ज़ा की तरह लग रहा है और इसमें पिज़्ज़ा की सीजनिंग पड़ी होती है और कैप्सिकम वगैरह पड़ा होता है, तो थोड़ा सा इसमें पिज़्ज़ा का टेस्ट भी आता है, बच्चों को थोड़ा सा पिज़्ज़ा का भी टेस्ट आता है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत मज़ेदार रेसिपी होती है और बहुत इजी और क्विक बन जाती है। ये देखिए अब मैं इसके पीसेस कर लूँगी छोटे छोटे। आप चाहें जैसा भी आप रेक्टेंगल, स्क्वायर और ट्रायंगल कैसा भी आप इसका शेप दे सकते हैं। इसको जैसा आपको शेप अच्छा लगे आप वैसे पीसेस इसके कट कर सकते हैं। मैंने बस ऐसे ही सिंपल सा इसको ऐसे कट कर लिया है। थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंट शेप हो जाएगा। आप जैसा भी शेप इसको देना चाहें आप वैसा शेप दे सकते हैं। बस इसको आप उठा के आपका जो भी ऑयल है, घी है और जो भी जिसमें भी आप इसको सेलो फ्राई करना चाहें, डीप फ्राई करना चाहें, मैं तो आपको यही बोलूँगी कि आप इसे सेलो ही फ्राई करें, ये डीप फ्राई के लिए नहीं, ज़रूरत नहीं इसको पड़ती है। सेलो फ्राई में भी ये हो जाता है। और बस आप इसको थोड़ा सा गैस को पहले आप काफ़ी हीट कर लीजिएगा ऑयल को, और ऑयल जब आपका खूब गर्म होगा बस उसको स्लो करके और इस ये देखिए इस तरह से जो भी शेप जिसके ख़राब हों, थोड़े से शेप आप उठाते हैं तो थोड़ा सा शेप ख़राब हो जाता है, तो आप ऐसे हाथों की मदद से शेप को सही भी कर सकते हैं। ऐसे शेप को सही करके फिर आप रख सकते हैं। जैसा भी आप हाथ से थोड़ा सा ऑयल लगा के हाथों की मदद से आप जैसा भी शेप इसको देना चाहें उस अकॉर्डिंग आप शेप दे सकते हैं। और इसे आप तेज़ आंच में नहीं सेकिएगा, मैं आपको यही बोलूँगी कि आप इसे धीमी आंच में सेकिएगा तो ये ऊपर से काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो जाते हैं और अंदर तक पक जाते हैं। और अगर आप इसको तेज़ आंच में सेकेंगे तो ये अंदर से कच्चे रहेंगे और ऊपर से तो क्रिस्पी हो जाएंगे, तो इसलिए आप धीमी आंच में इसे सेकिएगा। ये देखिए अब मैं एक टर्न करके इसको देखती हूँ कि कौन सा हमारा हो गया है। कुछ कुछ देखिए नीचे से दिख रहे हैं, कुछ गोल्डन टाइप का हो रहा है।
ये देखिए ये लाइट सा गोल्डन हो गया है। अब मैं धीरे धीरे करके सबको टर्न करने की कोशिश करूँगी। आप इसे कोशिश करिएगा, ये धीमी आंच में सेकिएगा। ये देखिए कितना वाह गोल्डन कलर इसका आया है। साइड से देखिए इधर से ये काफ़ी क्रिस्पी भी हो गया है। अगर आपके घर में कोई मेहमान आ गया, गेस्ट आ गया और आपके पास कोई भी बनाने के लिए कुछ नहीं डिश है, कुछ नहीं समझ आ रहा है, अगर वेजिटेबल्स आपके घर में पड़ी हैं तो आप घर के ही सामानों से बहुत जल्दी इजी में आप इसे बना सकते हैं। ये देखिए मैंने सारे टर्न कर दिए और सारे कितने अच्छे कलर हुए हैं गोल्डन। और ये देखिए साइड से कितना क्रिस्पी हो गया है। अभी मुझे ऐसा ही करना है। ये जब ऐसा हो जाएगा सारे तो ये खाने में बहुत मज़ा आती है इतने ही क्रिस्पी में। देखिए कितना सुंदर इनका कलर आया है। अब मैं इनको टर्न करके फिर एक बार देखूंगी कि ये बैक साइड से अच्छे से हुए हैं या नहीं हुए हैं। अब बैक साइड से एक बार और हम टर्न कर लेंगे, फिर इनको निकाल लेंगे। ये ज़्यादा ऑयल भी एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। और ये देखिए कुछ का मैंने पिज़्ज़ा का शेप दे दिया है। छोटे बच्चों को थोड़ा पिज़्ज़ा का शेप अच्छा लगता है तो मैंने थोड़ा पिज़्ज़ा का भी शेप दे दिया है। ये देखिए कितना गोल्डन ब्राउन और कितना क्रिस्पी ये लग रहा है। ये खाने में बहुत अमेजिंग होता है, बहुत यम्मी होता है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। अब मैं इनको निकाल लूँगी। ये देखिए मैंने सबको धीरे धीरे करके, ये बहुत कम ऑयल एब्जॉर्ब करते हैं। देखिए मैंने कितना कम ऑयल कितना डाला था और उतना ही बचा ये ऑयल। बहुत सबसे मेन इनकी सबसे अच्छी बात है कि ये ऑयल बहुत कम एब्जॉर्ब करते हैं।
अब मैं सारों को निकाल लूँगी। फिर मैं देखिए मैंने दो कलर के करे हैं, ये थोड़ा सा डार्क है गोल्डन मैंने करा है और ये थोड़ा सा लाइट गोल्डन में करा है। आपको जैसे पसंद आए आप उस कलर का कर सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, कितना अमेजिंग और यमी। ये खाने में सीरियसली एक बार आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत यमी होता है। तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग की बारी है, तो इसकी प्लेटिंग करते हैं। ये देखिए मैंने इनको निकाल लिया है। अब हम अपनी जो डिपिंग है वो, ये प्लेन खाने में तो अच्छे होते ही हैं, ये डिपिंग के साथ और यमी हो जाते हैं, बहुत टेस्टी हो जाते हैं। अब मैं थोड़ी सी ऊपर से ऐसे ट्रांसफ़र इसके ऊपर डाल दूँगी। ये देखिए अब मैं आपको एक दिखाती हूँ कि ये कितना अंदर से बिल्कुल परफेक्ट पका हुआ है और कितना अंदर से इसको देखिए ये कितना अच्छा पका हुआ है, बिल्कुल परफेक्ट। ये अंदर से सॉफ्ट भी है और ऊपर से काफ़ी क्रंची है। और बस आप ऐसे इसको डिपिंग में डिप करिए और इसका मज़ा लीजिए। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो please like subscribe my channel. Video को स्किप मत करिएगा, लास्ट तक देखिएगा। Thank you. और ये देखिए इसकी लास्ट प्रेजेंटेशन है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, सीरियसली ये बहुत यमी बनता है। देखिए इसकी लास्ट प्रेजेंटेशन, ये कितना अमेजिंग लग रहा है, कितना।
ओके, अल्लाह हाफिज़, बाय।